तो आज 10thmath में हम चर्चा करेंगे। तो चर्चा क्या करना है कि एक देखिए टेंथ में एक थ्योरम है जिसको कहते हैं प्रमेय 10.2। कहता है कि वृत्त पर किसी बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई समान होती है। तो ये वृत्त है एक ओ केंद्र वाला, एक मान लिए कि एक वृत्त है, तो वृत्त है ओ केंद्र वाला, माना कि एक वृत्त ओ केंद्र वाला एक वृत्त है जिसके बाहर पी एक बिंदु है। तो पी बिंदु से वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ खींची गई है, एक ए को टच करते हुए, दूसरा बी को टच करते हुए। तो देखिए सबसे पहले इसमें, सबसे पहले देखिए सब लिखने का तरीका, तो सबसे पहले मान लिया कि ओ केंद्र वाला कोई वृत्त है, ओ केंद्र वाला कोई वृत्त है जिसके बाहर पी कोई बिंदु है, जिसके बाहर पी कोई, जिसके बाहर पी कोई बिंदु है, जिससे वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ पी ए तथा पी बी खींची गई है। अब देखिए सबसे पहले इसमें है क्या, तो स-, कहता है मान लिया कि ओ केंद्र वाला कोई वृत्त है जिसके बाहर पी कोई, ओ केंद्र वाला एक वृत्त है जिसके बाहर पी एक बिंदु है, जिससे वृत्त पर पी ए तथा पी बी दो स्पर्श रेखाएँ खींची गई है। इतना बात तो ये तो हम माने हैं। उसके बाद प्रूफ क्या करना है हमें, ये दोनों की लंबाई P A equal P B, तो लिखना है to prove that, to prove that, Hindi में कहते हैं इसे सिद्ध करना है कि, सिद्ध करना है कि, सिद्ध करना है कि अगर लिखेंगे यहाँ पर विवरण चिन्ह देंगे तो इसके नीचे लिखना है यहाँ P A equal P B. Board में अगर आपको बढ़िया मार्क्स लाना है तो तरीका लिखने का सही होना चाहिए। तो सही मेरा लिखने का तरीका था, इसीलिए हमें बोर्ड में जब 100 नंबर के एग्जाम हुआ करता था तो हमें 95, 98 नंबर आता था। इसका कारण यही है कि आपका तरीका सही होना चाहिए मैथ। तो सिद्ध करना है P A equal P B, तो ये बात है कि सिद्ध करना। इसके बाद हम चलेंगे प्रमाण में।
प्रमाण, इसको कहते हैं प्रूफ। प्रूफ, प्रूफ देंगे कैसे? तो देखिए ये है आपका दो ट्रायंगल बन रहा है पी ओ ए और एक ट्रायंगल बन रहा है P O B. In triangle P O A and P O B मतलब है त्रिभुज पी ओ ए एवं त्रिभुज पी ओ बी में, त्रिभुज पी ओ ए एवं त्रिभुज पी ओ बी में तो क्या क्या चीज मिल रहा है? तो सबसे पहला देखिए ओ पी ओ पी, ये दोनों त्रिभुज में है, तो O P equal O P, ये क्या है आपका कॉमन है, ये है आपका common, O P equal O P common है, और O A equal O A equal O B, O A equal O B, radius of a circle मतलब ये वृत्त की त्रिज्या है, आर ओ से रेडियस ऑफ सर्कल वृत्त की त्रिज्या है। <clears throat> उसके बाद है ये एक एंगल भी हो जाएगा, angle P A P A O equal angle P B O 90 degree, 90 degree. तो 90 डिग्री क्यों? तो इसका 10.1 जब थ्योरम पढ़िएगा तो वहां पर एक बात है कि वृत्त के किसी बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा त्रिज्या पर लंब होती है। तो त्रिज्या जो है, त्रिज्या पर क्या होगा, ये लंब होगा, मतलब यहाँ पर भी 90 डिग्री कोण, यहाँ पर भी 90 डिग्री एंगल बनेगा, दोनों साइड 90 डिग्री का एंगल बनेगा, इक्वल होगा। तो देखिए उसके बाद तो कॉन्ग्रुएंसी रूल है, मतलब सर्वांग समता, सर्वांग समता नियम जो है आर एच एस से, आर एच एस से, या फिर यहाँ पर लिखिए एक बात, त्रिभुज पी ओ ए सर्वांगसम है त्रिभुज पी ओ बी, कहाँ से? तो आर एच एस से। तो जब ये सर्वांगसम हो गया तो क्या हो जाएगा जी आपका, तो ये भी इक्वल हो जाएगा। जब सर्वांगसम हो जाता, कॉन्ग्रुएंट फिगर हो जाता, तो हर चीज इक्वल हो जाता है। तो ये हो जाएगा आपका P A equal P B by C P C T, C P C T. यही क्या था, P A equal P B ही आपको प्रूव्ड करना था।
अगर इसी तरह आपको मैथ का और सारे टिप्स एंड ट्रिक्स चाहिए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर कोई बात की दिक्कत है आपको, अगर कोई मैथ में, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, टेंथ तक किसी भी सब्जेक्ट में आपको जहाँ तक कहते हैं संस्कृत में भी दिक्कत है, तो आप हमारे WhatsApp number six two zero जी six two zero four zero zero one four seven five पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। किसी प्रकार की आपको सलाह की, बोर्ड में अच्छा स्कोर करना है तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।